रैली की शुरुआत में बस एक रात की देरी और जन आकांक्षा रैली जो congress की ओर से पटना के गांधी मैदान में होगी वो काफी ऐतिहासिक होगी और उसको लेके मोकामा के जो विधायक Anantsingh जी है पूरी तरह से तैयारी जोरों शोरों से। खुद सर हमारे साथ मौजूद है। सर, कितने लाख लोग आएंगे रैली में?
10 लाख आ रहे हैं।
10 लाख आएंगे। सर, सीधे तौर पे अगर बात कर ली जाए रैली को लेकर विशेष तौर पे व्यवस्था की गई है आपके तरफ से, खाने पीने की पूरी तरह से व्यवस्था, अभी तक कितने लोग आ चुके हैं?
अभी हमको हिसाब से 10-15 हजार लोग।
सर, 3 मार्च को एनडीए के द्वारा भी रैली किया जा रहा है गांधी मैदान में, वो रैली के सामने ये रैली फेल होगी कि पास होगी?
इस सब रैली से भारी होगी।
राहुल गांधी आ रहे हैं कल,
राहुल गांधी आ रहे हैं कल।
क्या कुछ बीजेपी को चेताना चाहेंगे, Nitish Kumar को चेताना चाहेंगे?
नहीं, हमको कोई मंच पर जाना है जब हम चलाना चाहेंगे तो जो आवेंगे सब जानेंगे।
अच्छा सर, सीधे तौर पे कहा जाए तो कल आप मंच साझा कर रहे हैं, क्यों?
नहीं,
कारण कुछ कारण,
congress पार्टी में गए हैं, कारण नहीं है।
लेकिन सहयोग कर रहे हैं सर।
हाँ, सहयोग कर रहे हैं।
सर, पीएम बनाना है राहुल गांधी को, Tejashwi yadav को सीएम बनाना है।
हाँ, पीएम बनाना है। हाँ, सीएम बनाना है।
सर, मुंगेर से काटो जो चुनाव आप लड़िएगा लोकसभा का, वो काटो भरा रहेगा, वहाँ की जनता भी पूरी तरह से समर्थन दी है और जो विकास के काम आज तक नहीं हो पाए वो क्या क्या कमी आपको देखने को मिली और क्या कुछ कमी को दूर किया जाएगा जो विकास आज तक नहीं हो
अभी जब हम घूमे गेबे नहीं किए क्षेत्र बता कैसे दे, हम जाएंगे क्षेत्र अगर बाद में हमको बात बता देंगे। जब हम गेबे नहीं किए हैं, क्या कमी है क्या बेसी क्या बता दे।
पाए? जनता का पूरा समर्थन है, जो साथ में लड़ेगा सबका जमानत।
हाँ, समर्थन है। हाँ, जमानत जब्त करा देंगे। जनता जो भी काम बचल होगा वो जरूर पूरा करेंगे।
नीरज कुमार कह रहे थे कि कुछ नहीं है।
तो काहेल कुत्ता मिला के नाम लेता झूठे कर रहे हैं, बट।
देखिए, सीधे तौर पे ये Anantsingh थे, सीधे तौर पे कहा है कि जो लोकसभा का चुनाव होगा और मुंगेर से जो वो चुनाव लड़ेंगे ऐतिहासिक जीत रहेगी और कल की जो रैली होने वाली है उसमें ऐतिहासिक रैली रहेगी और आने वाले 2019 में एनडीए का सुपड़ा साफ रहेगा और राहुल गांधी को पीएम Anantsingh किसी भी हालत में बनाएंगे। और rohityadav, AjayaBharat, Patna.